दोस्तों, आधार कार्ड से upi रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस एक और बैंक में चालू हो गया है। दोस्तों, वो बैंक है Punjab and Sind bank. जी हाँ दोस्तों, अगर आपका account Punjab and Sind bank में है, अब आप बिना डेबिट कार्ड के सिर्फ आधार कार्ड से upi आईडी बना सकते हैं और upi के सर्विसेज का लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, Punjab and Sind bank में आधार कार्ड से upi आईडी का फीचर आए हुए कई दिन हो गया, लेकिन upi आईडी बनाने में एरर आ रहा था, इसलिए आप लोगों के बीच पहले वीडियो नहीं आया। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के Punjab and Sind bank में आधार कार्ड से upi आईडी बनाने के प्रोसेस को देखते हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें कि ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और मेरा भी सपोर्ट जो है बनते रहें। दोस्तों, आपका एक सब्सक्राइब हमको बहुत ज़्यादा और वीडियो बनाने में मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे मोटिवेशन को बढ़ाए रखें कि हम आप लोगों के बीच और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आते रहें। और दोस्तों, जो लोग नए हैं, जो लोग आधार कार्ड से upi आईडी बनाने के फीचर को नहीं जानते हैं, उन लोगों को मैं बता दूं कि दोस्तों एनपीसीआई के द्वारा एक फीचर लॉन्च किया गया जिसमें आप आधार कार्ड से ही बिना डेबिट कार्ड के अपने बैंक में upi आईडी बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये फीचर अभी कुछ ही बैंकों में लागू किया गया है। तो दोस्तों, इसके बारे में और आपको जानकारी लेना है तो मैं बहुत सारे वीडियो बना चुका हूं और वो सारे वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से देख के समझ सकते हैं। तो आइए दोस्तों, हम लोग देखते हैं कि Punjab and Sind bank में आधार कार्ड से upi आईडी कैसे बनाएं। तो दोस्तों, इसके लिए अपने मोबाइल में भीम ऐप को ओपन करना होगा। उसके बाद बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन में चलना होगा, जहां पे आपने बैंक अकाउंट को ऐड करके रखा है। दोस्तों, अगर आप बैंक अकाउंट को ऐड नहीं किया होगा तो यहाँ से आप अपने बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। पल, पल, इसके लिए प्लस वाले निशान पे क्लिक करेंगे और उसके बाद अपने बैंक अकाउंट को इंटर करेंगे और उसके बाद अपने बैंक अकाउंट को ऐड कर लेंगे। दोस्तों, बैंक अकाउंट को ऐड करने के बाद या अगर पहले से बैंक अकाउंट ऐड होगा तो उस बैंक अकाउंट पे एक बार क्लिक करेंगे। दोस्तों, बैंक अकाउंट पे क्लिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन आएगा और इसी ऑप्शन में राइट साइड में फॉरगेट UPI Pin का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों, फॉरगेट UPI Pin वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों, UPI Pin को सेट करने के ऑप्शन चूज करने वाले पेज पे आ जाएंगे और यहाँ से आप डेबिट कार्ड और आधार नंबर को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों, हम लोग देखेंगे कि आधार नंबर से UPI Pin को सेट कैसे करें। तो इसके लिए आधार नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और दोस्तों, आधार नंबर वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करते हैं, इसके नीचे कुछ टर्म एंड कंडीशन लिख के आ रहा है। दोस्तों, ये टर्म एंड कंडीशन कह रहा है कि आपका मोबाइल नंबर जो आपके खाते में रजिस्टर्ड है वही मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड में भी रजिस्टर्ड होना चाहिए।
तो दोस्तों आधार नंबर को सेलेक्ट करने के बाद नीचे में राइट साइड में प्रोसीड का ऑप्शन है, तो दोस्तों यहाँ से प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, एक टर्म एंड कंडीशन आएगा, इस टर्म एंड कंडीशन को पढ़ेंगे और इसके बाद नीचे में राइट साइड में एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा। तो दोस्तों यहाँ से एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, प्लीज़ वेट लिख के आएगा और यहाँ से कुछ टाइम लेगा और यहाँ से आपके खाते में रजिस्टर्ड आधार नंबर को सर्च करके डिडक्ट करेगा कि आपके खाते में आधार नंबर रजिस्टर्ड है या नहीं। अगर दोस्तों आपके खाते में आधार नंबर रजिस्टर्ड नहीं होगा तो एरर लिख के आ जाएगा और बता देगा कि आपके खाते में आधार नंबर रजिस्टर्ड नहीं है। और अगर आपके खाते में आधार नंबर रजिस्टर्ड होगा तो उसके बाद आपके खाते में रजिस्टर्ड आधार नंबर को यहाँ से डिडक्ट करके दिखा देगा और आपके खाते में रजिस्टर्ड आधार नंबर के लास्ट के फोर डिजिट को इंटर करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से अपने खाते में रजिस्टर्ड आधार नंबर के लास्ट के फोर डिजिट को इंटर करेंगे और दोस्तों आधार नंबर को इंटर करते ही प्लीज़ वेट लिख के आएगा और यहाँ से आपके खा-, खाते में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को इंटर ओटीपी में इंटर करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके बैंक अकाउंट के द्वारा भी एक बार फिर से ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को एक बार फिर से इंटर करेंगे और दोस्तों ओटीपी इंटर करने के बाद सेट UPI Pin का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से अपने मनपसंद जो UPI Pin बनाना चाहेंगे वो UPI Pin को आप बना लेंगे। तो दोस्तों इसी तरह आप Punjab and Sind bank में आधार कार्ड से UPI आईडी बना सकते हैं। दोस्तों आधार कार्ड से UPI आईडी बनाने के और जितने भी सारे बैंक बचे हुए हैं वो बैंकों में भी धीरे-धीरे आ जाएंगे। दोस्तों अभी छोटे-छोटे बैंकों में आ रहा है, इसके बाद बड़े बैंक जैसे कि State Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Baroda, दोस्तों जितने भी बड़े बैंक हैं इन सारे बैंकों में भी धीरे-धीरे आ जाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। दोस्तों अगर आपको UPI आईडी बनाने में अभी भी कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, हम आपके उस प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा।